Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसे बनाना बेहद आसान है। जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे या फिर सब्जी रोटी बनाने का मन ना हो तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी वेजीज़ का इस्तेमाल किया है। तो जो लोग डाइटिंग कर रहे हैं वो भी इस नाश्ते को खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम वेजीज़ को कलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे पत्ता गोभी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से महीन बारीक चॉप करनी है आपको पत्ता गोभी। तो पत्ता गोभी के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। तो सारी चीज़ों को आपको बारीक ही चॉप करना है। तो शिमला मिर्च डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश बारीक कटी हुई गाजर। तो गाजर को भी हम इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में ही कट करेंगे। गाजर डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पर आप कोई और सब्ज़ी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर को इस तरह से फाइनली चॉप कर लिया है। तो सब्जियाँ आप अपने अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं, जो भी सब्जियाँ आपको पसंद हो वो सारी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो सब्जियाँ डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप जितनी सूजी। तो सूजी आपको महीन वाली लेनी है और सूजी डालकर हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। तो इन्हीं सब्जियों के मॉइस्चर से हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाएगी। अगर आप मोटे दाने वाली सूजी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं ताकि आपकी जो सूजी है वो अच्छे से प्रॉपरली फूल जाए। तो अब इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे, तब तक कि अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पर अब हम अपने नाश्ते के लिए एक पेस्ट तैयार करेंगे, जिसके लिए हम लेंगे चार हरी मिर्च। हरी मिर्च को हम इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल देंगे ताकि इसे कूटने में आसानी हो। तो हरी मिर्च आपको अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग लेनी है, जितना तीखा आपको पसंद है उसके अकॉर्डिंग आप हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन पसंद नहीं करते हैं तो आप इसकी जगह पर अदरक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर अदरक और लहसुन दोनों का इस्तेमाल किया है। तो अदरक के छोटे से टुकड़ों को भी हम इस तरह से फाइनली चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से कूट लेंगे। तो आप चाहें तो मिक्सिंग जार में डालकर भी इसे कूट सकते हैं, लेकिन इस तरह से कूटने से इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं बनता है और इस तरह का पेस्ट हमारे नाश्ते में जाकर बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देता है। तो देखिए इस तरह से हमने सभी चीज़ों को अच्छे से दरदरा कूट लिया है। तो इसे अब हम साइड कर लेते हैं और अब अपनी सूजी को हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारी जो सूजी है वो काफ़ी अच्छे से फूल गई। इस तरह से आप हाथों से इसे मैश करके देख सकते हैं। तो सब्जियों के अंदर इतना मॉइस्चर होता है जिससे हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाती है। अगर आपको लग रहा है कि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करके रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो सूजी है उसमें अच्छा सा मॉइस्चर आ चुका है और काफ़ी अच्छे से बाइंड होने लगी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी साबुत जीरा।
एक चौथाई चम्मच जितना। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना धनिया पाउडर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। तो काली मिर्च का पाउडर आपको बहुत ही कम डालना है। इसके बाद हम इसमें कलर के लिए डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आपकी हरी मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। तो अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है तो आप इसकी जगह पर दो चम्मच दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसमें विनेगर भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक, लहसुन, मिर्ची का पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा है। तो अब इन सभी मसालों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब गेहूँ का आटा। आप चाहें तो इसकी जगह पर बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेसन से भी हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, लेकिन हमने यहाँ पर गेहूँ का इस्तेमाल किया है, इससे हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहेगा। तो देखिए इन सभी चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तरह का एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस डो में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है, ये काफ़ी अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो बस इसी तरह का आपको एक थोड़ा सा थिक डो तैयार करना है ताकि यह हमारे हाथों पे बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो देखिए डो हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे अब हम पाँच मिनट के रेस्ट पर छोड़ देंगे, तब तक कि अपने हम स्टीमर को तैयार कर लेंगे। तो स्टीमर को हम पहले से ही प्रीहीट कर लेंगे ताकि हमारा जब नाश्ता बने तो ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो जाए। तो पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ने के बाद जब हमारा स्टीमर अच्छे से सेट हो जाएगा तब हम इस तरह की एक ट्रे ले लेंगे, यानी कि छन्ने वाली ट्रे ले लेंगे। आपके पास जिस तरह का भी हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस तरह का होल वाला ही होना चाहिए ताकि हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से कुक हो जाए। तो अब अपने नाश्ते में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं बेकिंग पाउडर। और इसे डालने के बाद आपको इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालना है ताकि ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। तो जब ये एक्टिवेट हो जाता है तो इसमें थोड़े से बबल्स आने लगते हैं। तो अब इसे हम फटाफट से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे हमारा जो नाश्ता होगा वो अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार बनेगा। तो जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते रहेंगे आप देखेंगे डो हमारा काफ़ी ज़्यादा हल्का और सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें बहुत ही अच्छी सी एयर बन जाएगी। तो देखिए इस तरह का हमारा ये डो बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब अपने हाथों में हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे और थोड़े से अमाउंट में इस डो को हम लेंगे और इसे हम बहुत ही हल्के हाथों से इस तरह से गोलाई में शेप दे देंगे, एक टिक्की के जैसा। आप चाहें तो इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं, लेकिन हम इसे छोटी-छोटी टिक्की का शेप देंगे ताकि इसे पकने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो और ये काफ़ी अच्छे से कुक हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम अपने बाकी बचे नाश्ते को बना लेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इसमें आपको बेकिंग पाउडर डालना है, बेकिंग सोडा नहीं डालना है, ताकि हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही अच्छा बने और खाने में टेस्टी हो। बेकिंग सोडे का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो हमारे नाश्ते में बहुत ज़्यादा कड़वाहट आ जाएगी और आप उसे खा नहीं पाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा पहला नाश्ता बन गया है। तो इसे हमने इस तरह से जाली पर रख दिया है। तो इस तरह से आप दूसरे नाश्ते को भी हम बना लेंगे। फटाफट से अपने सारे नाश्ते को हम बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो फ्रेंड, हमने अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब फटाफट से हमें इसे स्टीमर में डाल देना है स्टीम होने के लिए। तो तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे अच्छे से कुक करेंगे। आप चाहें तो इसे 10 मिनट भी कुक कर सकते हैं, लेकिन 15 मिनट करेंगे तो आपका जो नाश्ता है वो बिल्कुल अच्छे से कुक हो जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पर आपको इसे अच्छे से सेट कर देना है और 15 मिनट के लिए आपको इसे ढक कर अच्छे से स्टीम होने देना है। तो 15 मिनट के बाद हम अपने नाश्ते को चेक कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम स्टीम होने देते हैं। तो फ्रेंड, तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और अब अपने नाश्ते को हम चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो नाश्ता है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो गया है। तो जब ये कुक हो जाता है, इसका जो कलर है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाता है। आप इस तरह से नाइफ़ से इसे चेक कर सकते हैं। तो बिल्कुल क्लीन हमारी ये नाइफ़ निकल के आई है और ये बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही हमारा ये नाश्ता ठंडा हो जाएगा, हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे और ये बहुत ही ईजिली निकल जाता है क्योंकि हमने अपनी प्लेट को ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया था। तो देखिए कितनी अच्छे से रिमूव हो रहा है, ये बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। तो इसी तरह से हम अपने सारे नाश्ते को निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से सफ़ेद तिल। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इन दोनों ही चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद हम एक एक करके अपने नाश्ते को इसमें डालेंगे और हाई फ्लेम पर हम इस नाश्ते को एक से दो मिनट के लिए अच्छे से कुक करेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए दोनों साइड से। जब ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी होगा तो हम इसे पलट देंगे और पलट करके हम इसे दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकाएंगे। जैसे ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और यहाँ पर हमारा ये चटपटा सा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। और हमारा ये चटपटा सा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। तो अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। तो यहाँ पर हम इसे चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होता है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट भी बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thank you for watching.